स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के इस चैनल में। और आज हम अपनी बेसिक लेक्चर 4 जो हम स्टार्ट कर चुके थे, इसका वर्ब का फर्स्ट पार्ट आ चुका है, सेकंड पार्ट है ये। और एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं कि हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर किया क्या क्या था। हमने वर्ब के अंदर हमने ये देखा था कि एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं कि डूइंग होती है, एक बीइंग होता है, हैपनिंग होता है। डूइंग का मतलब होता है करना। मैं थोड़ा फास्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी ये सब चीजें डिस्कस कर चुका हूं। तो बीइंग का मतलब होता है होना, यानी किसी का कुछ होना, स्टेट यानी ये दशा बताता है किसी की। क्लियर? ओके। हैपनिंग का मतलब होता है अपने आप, अपने अपने आप कोई काम हो जाना, अपने आप काम होना। क्लियर? जैसे बारिश होना, वो अपने आप हो रही है। अब उसके ऊपर हम ये नहीं जाएंगे कि ज़्यादा गर्मी होती है तो उससे भाप बनती है, भाप जाती है ऊपर जाती है, वो ठंडी होती है। हमें उस प्रोसेस में नहीं जाना है। हम लैंग ये एक ग्रामर है, लैंग्वेज है, उसको सीख रहे हैं, ना कि यहाँ पर हम कोई ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं। क्लियर? अपने आप काम होना। ओके, तो डूइंग का मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ पर यहाँ पर बताया था कि यहाँ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आता भी है और नहीं भी आता है। सेम मैंने आप लोगों को बीइंग में बताया था कि बीइंग में कोई एक्शन ही नहीं होता, बीइंग में एक्शन नहीं होता, इसलिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट कभी आएगा नहीं, क्योंकि ऑब्जेक्ट कौन होता है? ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है। अरे कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। अब एक्शन का रिसीवर होता है तो यहाँ पर एक्शन होता नहीं, क्योंकि इसमें एक स्टेट बताई जाती है। अजय इज ए टीचर, यहाँ पर टीचर है, अजय जो है वो टीचर है, तो इसमें किसी का कोई एक्शन नहीं हुआ, एक दशा बजाई जाती है, तो इसलिए यहाँ पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर? यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। Okay, happening verb, happening verb में मैंने आप लोगों को बताया था, इसमें काम अपने आप हो रहा है, इसमें अपने आप काम हो रहा है। देखिए राइजेस जो है, ये जो काम है वो सन के ऊपर हो रहा है, उगने का काम होगा किसके ऊपर? सन के ऊपर। फैल का काम है मतलब गिरना, इसका मतलब गिरना, गिरा कौन? रोहन। और स्लिप, स्लिप हो गया, क्या स्लिप हो गया? ग्लास। तो यहां पर आप देखेंगे ये जो सब्जेक्ट बना था वही एक्शन का रिसीवर हो गया, तो एक्शन का रिसीवर खुद सब्जेक्ट बन गया, तो ऑब्जेक्ट तो वहां पर आएगा ही नहीं। क्लियर? यहाँ पे तो इन दोनों केसेस में हमने देखा था ऑब्जेक्ट आता ही नहीं। फिर मैंने आप लोगों को ये सब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस वर्ब के बारे में बताया था कि भैया एक सेंटेंस के अंदर वर्ब 100% आती है, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो आएगा ही आएगा। और ये मैंने आप लोगों को सेंटेंस के टाइप से समझाने की कोशिश की थी। देखिए अपने पास पांच टाइप के सेंटेंस होते हैं, पांच टाइप के सेंटेंस होते हैं। पहला होता है असर्टिव, असर्टिव का मतलब होता है कथन, कथन का मतलब होता है कहना। क्लियर? तो हम कैसे कहेंगे कोई चीज, तो हम अफर्मेटिव, अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, कोई बात हम अफर्मेटिव यानी पॉजिटिव वे में कहेंगे, जैसे Mohan plays cricket, Mohan play cricket, cricket खेलता है, या नेगेटिव कहेंगे Mohan does not play cricket. Okay, तो यहां पर मैंने आप लोगों को ये डज का कॉन्सेप्ट भी समझाया था, डज क्यों लगा, ये नोट भी बताया था, यहां पर एस लगा हुआ, यहां पर एस नहीं लगा, इसका कॉन्सेप्ट भी बताया था। क्लियर? ये सारी चीजें मैं डिस्कस कर चुका हूं, इसलिए यहां पर मैं ब्रीफली बात कर रहा हूं आपके सामने। इंटेरोगेटिव मैंने बताया था, इंटेरोगेटिव में क्या होता है, अरे फिर से मैंने क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया। इंटेरोगेटिव में क्या होता है, आर यू स्टडिंग इंग्लिश, जिसमें क्वेश्चन पूछा जाए तो वो एक इंटेरोगेटिव होता है। और यहाँ पर भी क्या होता है, यहाँ पे भी सब्जेक्ट आता है, यहाँ पर भी सब्जेक्ट आता है, यहाँ पर भी सब्जेक्ट आता है। यहाँ ये वर्ब रही, यहाँ ये वर्ब रही, ये हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पर ये है मेन वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है। क्लियर। तो यहाँ पर हमने दो सेंटेंस में देखा, यहाँ तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट और वर्ब मिलते हैं। फिर हमने तीसरे टाइप का हमने बात की थी इंपेरेटिव में। इंपेरेटिव में मैंने कहा था तीन टाइप के काम होते हैं इसके, ऑर्डर बताना, एडवाइस देना और रिक्वेस्ट करना। क्लियर यहाँ पे। और इसमें जो है ये वर्ब रही, वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होती है, वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होती है। ठीक है, सेंटेंस जो है यहाँ पर वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होता है। क्लियर, ओके। यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया जो सब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट कौन होता है, यहाँ पर सब्जेक्ट होता है यू। क्यों, इसका रीजन मैंने आप लोगों को दिया था, क्योंकि क्लोज द डोर ये कहने वाला मैं हूं, मैं किसी को ऑर्डर दूंगा, ये काम कौन करेगा, जो इस काम को सुनेगा, और लिसनर जो होता है वो यू होता है। लिसनर जो होता है ये लिसनर है, और लिसनर जो होता है वो यू होता है। क्लियर। तीन पर्सन होते हैं ना हमारे सामने, तीन पर्सन होते हैं। ये सारी बातें मैं कर चुका हूँ। तीन पर्सन होते हैं, तीन पर्सन में फर्स्ट पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन होता है, सेकंड पर्सन होता है, थर्ड पर्सन होता है। ये सारी बातें मैं कर चुका हूँ। अब फर्स्ट पर्सन होता है स्पीकर, सेकंड पर्सन होता है लिसनर, थर्ड पर्सन होता है टॉक अबाउट, जिसके बारे में बात की जाती है। ओके, तो ये तीन हो चुके थे। मैंने कहा था ये ऑप्टेटिव वाला है, हम ये बाद में करेंगे क्योंकि फोर्टी वन मिनट की वीडियो हो चुकी थी, काफ़ी लेंथी वीडियो हो चुकी थी, तो मुझे लगा कि ये थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं, इसको अलग अलग वीडियो में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो शुरू करते हैं अगली कहानी को, मतलब अगला कॉन्सेप्ट हम स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, उसी चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ऑप्टेटिव, ऑप्टेटिव का मतलब होता है किसी के लिए कोई दुआ करना, दुआ करते हैं हम यहाँ पर। May you succeed in your effort, may you live long. हम ये कहते हैं कि तुम भैया अपनी जिंदगी में सक्सेस हासिल करो, तुम लंबे जियो। You are welcome, thank you, ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। ओके, थोड़ा ब्रेक कर लेते हैं अपना, थोड़ा क्या पूरे ब्रेक करना पड़ेगा। इन, इन क्या होती है, प्रीपोजिशन होती है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। किसके एफर्ट भैया, तुम्हारे एफर्ट, तो ये इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो ये हो गया एडजेक्टिव। एडजेक्टिव में भी कौन सा, पोसेसिव एडजेक्टिव। क्लियर। यहाँ पे सारी चीजें मैंने कर रखी हैं, अगर ये कोई पहली बार देख रहा है तो I have already cleared all these basic concept. अगर आप जाकर देखेंगे पीछे की वीडियोस में मैंने आप लोगों को नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब सारी चीजें करवा दी हैं। ये वर्ब का थोड़ा सा बेसिक में ही थोड़ा बड़ा है, बेसिक इसका काफी बड़ा है, डिटेल में भी हम इसको अच्छे से करने वाले हैं। तो ये अगर नहीं पता है तो जाकर वीडियो आप देख लीजिए, अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। ओके, यहाँ पर आइए, may you succeed in your effort, ये मे, माइट, मस्ट, ये क्या होते हैं, मोडाल्स होते हैं। क्लियर। और यह रही वर्ब की बेस फॉर्म, ये रहा यहाँ पे सब्जेक्ट। तो यहाँ पे देखा ये वर्ब आई, इसके लिए ये रहा सब्जेक्ट यहाँ पे। अब एक चीज यहाँ पर नोटिस करने वाली ये है कि यहाँ देखिए, ओके, यहाँ इंटेरोगेटिव में जब हेल्पिंग वर्ब पहले आई थी, हेल्पिंग वर्ब पहले आई थी तो ये क्वेश्चन बनाया था, लेकिन ऑप्टेटिव में ये हेल्पिंग वर्ब भी तो है, मॉडल हेल्प ही तो कर रहे हैं, मूड बता रहे हैं। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब पहले आई हुई है, लेकिन फिर भी ये क्या नहीं बना, क्वेश्चन मार्क नहीं बना, यानी इंटेरोगेटिव नहीं बना, क्योंकि यहाँ पर आप एक देख लीजिए ना, यहाँ पर आप ऑप्टेटिव के तौर पे इस तरीके का स्ट्रक्चर जो है वो यूज करते हैं। आर जो है यहाँ पर मेन वर्ब है, यू सब्जेक्ट है, वेलकम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, नाउन है। ओके, सारी चीजें मैंने कर रखी हैं यहाँ पे। तो अब ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया, अब थैंक यू भी होता है, वो भी इसके अंदर आता है। तो यहाँ हमने क्या देखा, यहाँ पर भी सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पेयर हमें मिलता है। अगले सेंटेंस में जो लास्ट स्ट्रक्चर है या लास्ट सेंटेंस है टाइप सेंटेंस का, वह एक्सक्लेमेटरी, विस्मय आदि बोधक जिसको कहते हैं ना, आश्चर्यजनक, व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर, अरे कितना सुंदर फूल है, तो वह hurray we won the match, ये वही चीज है। वी वोन जो हो गया यहाँ पे वर्ब होगी, ये जो है सब्जेक्ट हो गया, वोन व्हाट मैच ऑब्जेक्ट हो गया, ये हो गया नाउन कॉमन है, ठीक है, प्रोनाउन है ये, फर्स्ट पर्सन में आते हैं, क्लियर। हुर्रे जो है वो इंटरजेक्शन है, इंटरजेक्शन है। ओके, यहाँ चीजें क्लियर होती हैं हमारे सामने। तो यहाँ हमने क्या देखा, इसमें भी, इसमें भी सब्जेक्ट प्लस वर्ब आया, क्लियर। अब ये सारी चीजें मैं क्यों, मैंने क्यों बताई, यहाँ से मैं स्टार्ट हुआ असर्टिव का, इंटेरोगेटिव का, इंपेरेटिव का, ऑप्टेटिव का, एक्सक्लेमेटरी का, या ये जो कॉन्सेप्ट जो बताने का मेरा मेन मोटिव ये था कि आपने पिछली वाली वीडियो में देखा था, तो मैंने happening verb, happening verb, being verb और Doing Verb, ये चीजें कराई थी। तो यहाँ पर Happening Verb में बच्चा कंफ्यूज ही हो जाते हैं कि जैसे मैं कहता आ रहा हूं कि ऑब्जेक्ट कौन होता है, ऑब्जेक्ट तो होता है एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर होता है। तो यहाँ पर जो है Happening Verb में एक्शन का रिसीवर तो खुद सब्जेक्ट बन के बैठता है। अब बच्चा यही दिमाग लगाएगा सर यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो रिसीवर बना हुआ है तो हम उसे ऑब्जेक्ट क्यों नहीं कह सकते। रीजन ये है कि ऑब्जेक्ट आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑब्जेक्ट आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, लेकिन ये दो चीजें है ना, सब्जेक्ट और वर्ब, ये कंपलसरी है, इसका आना बहुत जरूरी है। तो ये कैसे पता किया, देखिए जितने भी सेंटेंस बनते हैं English Grammar के टाइप जितने भी, वो मैंने आपको लोगों को सामने यहाँ पे समझा दिए, जिससे ये चीज क्लियर है कि हर सेंटेंस के टाइप में सब्जेक्ट और वर्ब मिल रहे हैं यहाँ पे। ओके, फिर मैंने आप लोगों को एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और कराया था, ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव का। देखिए इंट्रांजिटिव और ट्रांजिटिव कराने का पीछे का मेन मोटिव, एक मिनट ये पेन को क्या हो रहा है, ओके, मेन मोटिव क्या था, मेन मोटिव ये था कि आप लोगों को अगर रूल रटने नहीं है, अगर रूल रटने नहीं है, उनको समझना है, लॉजिक चाहिए आप लोगों को, English Grammar को रटना नहीं है, आप लॉजिक चाहते हो इस चीज का। देखिए नाइन्टी परसेंट मैं आप लोगों को लॉजिक प्रोवाइड कराऊंगा, टेन परसेंट कुछ चीजें होती हैं कन्वेंशन, मतलब आपको माननी पड़ती हैं, वो माननी पड़ेंगी। जैसे पी को पी क्यों कहते हैं, वो तो मानना पड़ेगा ना भैया, वो मेरे पास इलाज नहीं है। तो ऐसी कुछ और चीजें हैं जो आपको माननी पड़ेंगी, लेकिन नाइन्टी परसेंट चीजों का आप लोगों को लॉजिक यहाँ पर मिलेगा। तो ये जो चीज मैंने कराई ना ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, मेरा मेन मोटिव इसको कराने का ये था कि जब मैं प्रोनाउन के लेक्चर पे जाऊंगा ना, प्रोनाउन में एक कॉन्सेप्ट आता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव, अरे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में क्या होता है कि एक वर्ब आती है, उसके बाद कहेंगे कि यहाँ पर आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, जैसे ही इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ, तो क्यों हम हिमसेल्फ लगाएं, व्हाट इज द रीजन, क्या कारण है उसका। तो वो जो चीज है वो ये वाली कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कराएगी, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। देखिए मैं उसमें जाना इसलिए नहीं चाह रहा हूं क्योंकि अभी पेचीदा हो जाएगा, तो एक तरीके से समझाया है कि किसको यूज कहाँ करेंगे, बहुत अच्छे से यूज करेंगे और इसको अभी समझाऊंगा मैं आप लोगों को। ट्रांजिटिव वर्सेस Intransitive Verb क्या होती है, यहाँ पर हम चीजों को देखेंगे। अब बच्चे के दिमाग में भी ये भी आता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा ट्रांजिटिव कब होती है, इंट्रांजिटिव। एक बार जरा इसको समझते हैं, फिर उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्लियर। पहले सेंटेंस, पहला अपना काम क्या हो गया, पांच नहीं है ये छह सेंटेंस है यहाँ पे। पहले इन पांचों को यहाँ पर जितने भी स्लाइड के ऊपर है उनको ब्रेक कर लेते हैं। पहले सेंटेंस पे देखते हैं, Mohan plays cricket with his brother, with his brother. तो प्लेज जो है वो वर्ब होगी, प्लेज जो है वो वर्ब होगी। ये काम किया किसने, मोहन ने किया, तो मोहन यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर। प्लेज व्हाट, ये व्हाट से रिप्लाई जो है वो आपको टेम्पररी तौर पे क्या मिल जाता है, ऑब्जेक्ट मिल जाता है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि ऑब्जेक्ट कौन होता है, फिर से थोड़ा बहुत रिवीजन हो जाएगी ना, रिसीवर, एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर कौन होता है, ऑब्जेक्ट होता है। तो देखिए खेलने का काम हुआ कि इसके ऊपर, इस क्रिकेट के ऊपर एक्शन को रिसीव कर रहा है ना ये, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट का, मतलब वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। विद, विद क्या होते हैं, मैंने आप लोगों को थोड़ा बहुत यहां पर बताया भी हुआ है, in, on, at, for, from, with, without, ये, ये जो चीजें होती हैं ये क्या होती हैं, ये होती हैं प्रीपोजिशन। ये क्या होती हैं, प्रीपोजिशन। और जब भी प्रीपोजिशन आएगी, जब भी प्रीपोजिशन आएगी उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट आएगा ही आएगा, ये हंड्रेड परसेंट है। और ऑब्जेक्ट कौन बनता है, ऑब्जेक्ट या तो नाउन बनेगा या फिर नाउन का भाई प्रोनाउन बनेगा। क्लियर यहाँ पे, तो ये वही चीज आती है। विद क्या है यहाँ पे, प्रीपोजिशन है, ये प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद उसका क्या चाहिए, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो ब्रदर क्या बनेगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट नाउन है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे किसका ब्रदर भैया, ये हिज जो है वो इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो ये एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव में भी कौन सा है, पोसेसिव, अरे पोसेसिव एडजेक्टिव यानी अधिकार जताने वाला। क्लियर, इस सेंटेंस को किया। अगले सेंटेंस पे आओ जरा, Mohan played well in the last match. In क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये बना प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। लास्ट, ये ऑर्डर बता रहा है, एडजेक्टिव है, ये न्यूमरल है, न्यूमरल में भी कौन सा है, ऑर्डिनल, ऑर्डर बताने वाला। क्लियर, द आर्टिकल है। ओके, प्लेड, प्लेड यहाँ पे वर्ब है, ये काम किया किसने, मोहन ने, मोहन यहाँ पे सब्जेक्ट है। भाई अब बताओ, खुद से एक बार क्वेश्चन करो, मोहन प्लेड वेल, क्या यहां पर ऑब्जेक्ट आया क्या? सर ये रहा ऑब्जेक्ट, वेल को ऑब्जेक्ट बना दो। अरे ये वेल तो ऑब्जेक्ट थोड़ा ना है, ये तो ये बता रहा है ना कि मोहन कैसा खेला, बुरा खेला अच्छा खेला, मोहन कैसा खेला। ये वेल जो है वो तो इस प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है, ये वेल जो है इस प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये बनेगा एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ मैनर। ये वेल को मतलब प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है तो एडवर्ब ऑफ मैनर बन गया। यहां पर ऑब्जेक्ट नहीं आया, सर ये मैच है ना, उसने मैच खेला, अरे वो तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन के बैठा है ना भैया, देखो मैंने कहा था ना, प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई लेना देना नहीं होता वर्ब से, उसको साइड में हटाओ ना। प्रीपोजिशन क्या काम करती है? प्रीपोजिशन सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन ऐड करती है, सिर्फ सिंपल। अगर मैं यहाँ पर फुल स्टॉप लगा दूं, मोहन प्लेड वेल, भैया अच्छा खेला था, इट डजेंट मैटर कि भैया आप बताओ ना बताओ कहाँ खेला था, किसमें खेला था, ये आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो आप लगा रहे हो ना इन द लास्ट में चाहिए, तो इन्फॉर्मेशन ही तो ऐड कर रही है और कुछ तो नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो प्रीपोजिशन के और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई लेना देना नहीं होता वर्ब से। तो आपने देखा ये प्लेट जो है यहाँ पर इसको अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, और ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। अभी सर सारे सेंटेंस जो है वो सही करवा रहा हूं मैं, कोई भी एरर नहीं आ रही यहाँ पे। अगला सेंटेंस आ जाओ, Akash stopped his bike near our shop. तो स्टॉप, स्टॉप्ड, स्टॉप्ड, ये क्या हो गया? वर्ब हो गया। आकाश ने किया रोकने का काम, तो आकाश बन गया सब्जेक्ट, नाउन है, प्रॉपर है, नाउन है, ये वाला भी प्रॉपर है, मैं लिखना भूल गया था, ये नाउन है, कॉमन है, ध्यान रखना इस चीज का। स्टॉप्ड व्हाट, बाइक, बाइक रोक दी, तो ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट, एक्शन हुआ ना, एक्शन का रिसीवर कौन हुआ? बाइक हुआ। स्टॉप होने का काम किसके ऊपर हो रहा है? बाइक के ऊपर हो रहा है, तो ये नाउन है, कॉमन है, किसकी बाइक? हिज बाइक, तो एडजेक्टिव है, पोसेसिव एडजेक्टिव है। Okay, a near our shop, देखिए नियर जो होती है ना, मैंने आप लोगों को करवाया भी हुआ है, नियर जो है वो एडजेक्टिव भी बनती है, एडवर्ब भी बनती है, और ये प्रीपोजिशन भी बनती है, तीनों काम करती है ये। कैसे पता करेंगे सर हमें कौन सा काम कर रही है? देखो इस केस में तो है ये प्रीपोजिशन, अगर आप प्रीपोजिशन नहीं मानोगे तो एडवर्ब तो आप इसको बिल्कुल नहीं मान सकते। एक बार होता है ना कि सर हम इसको प्रीपोजिशन नहीं मान रहे, प्रीपोजिशन नहीं मान रहे, हम इसको एडजेक्टिव मानेंगे, एडवर्ब नहीं मानोगे, उसका रीजन मैं देता हूँ। देखो एडवर्ब जो होती है वो वर्ब को क्वालिफाई करती है, वो एडजेक्टिव को क्वालिफाई करती है, या फिर वो आ, खुद को क्वालिफाई कर लेती है। यहाँ पर कहीं पर भी किसी चीज को क्वालिफाई करती हुई नहीं मिलेगी। एक तरीके से ये देखो, ये जो चीज है आप इसको एडजेक्टिव मानोगे, एडवर्ब तो मानोगे नहीं, चलो ठीक है एडजेक्टिव मान लिया। अगर आपने इसको एडजेक्टिव बना लिया तो ये किस चीज के लिए आ रही है, किस चीज के लिए आ रही है ये आपको देखना पड़ेगा। देखिए जरा, ये एडजेक्टिव है, ऑब्वियसली किसी ना किसी चीज को तो क्वालिफाई करेगी। अरे किया ना सर, नियर जो है वो बाइक नियर है, नजदीक है हमारे, तो वैसे कर लो इस चीज को। अरे वो वाला कॉन्सेप्ट ना मैं उस चीज में जाना नहीं चाह रहा, क्योंकि वो देखो यार फिर और ज्यादा पेचीदा हो जाता है वहां पे। अगर आप इसको एडजेक्टिव मानते हो तो ये जो शॉप है ये नाउन है, ये जो शॉप है ये नाउन है, आप इसको काम क्या प्रोवाइड करोगे? आप काम इन, इन द सेंस कि देखो नाउन जो है वो पांच काम करती है। वो पांच काम क्या होते हैं? सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ये पांच काम करती है। आप इस शॉप से करवाओगे क्या, यानी इन नाउन से करवाओगे क्या? सब्जेक्ट बनाओगे, अरे ऑलरेडी आ चुका सब्जेक्ट। सर क्या एक सेंटेंस में दो सब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक आ सकते हैं, लगाओ ना एक और वो इसके लिए।
देखिए सब्जेक्ट लगाओगे तो उसके लिए उसका वर्ब का पेयर चाहिए ना हमको, तो ये नहीं है। ऑब्जेक्ट, अरे ऑब्जेक्ट आ चुका, आप इसका ऑब्जेक्ट कहाँ से लगाओगे? सर क्या दो ऑब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक लगाओ दो ऑब्जेक्ट, मैंने कब मना किया, लेकिन कंजंक्शन चाहिए ना उसके लिए, तो ऑब्जेक्ट नहीं है। प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन तो है ही नहीं। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बी की फॉर्म के बाद आता है। Object complement, object complement object के साथ लिखा जाता है। क्लियर? यहाँ पे ऐसा समझो इसको। तो इन पांचों काम में से कोई काम नहीं किया तो इसका मतलब ये तो तोड़ा गलत ना, तो इसलिए यहाँ पर ये एडजेक्टिव नहीं है, ये है प्रीपोजिशन। तो ये प्रीपोजिशन है, इस शॉप को बनाओ, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट और इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव। क्लियर यहाँ पे? ओके, अगला सेंटेंस पे आओ जरा। अमित स्टॉप्ड आर शॉप, ये फिर से प्रीपोजिशन है, शॉप यहाँ पे फिर प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, आर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। स्टॉप्ड वर्ब है, ये काम किया किसने? अमित ने, तो ये क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। ये नाउन है, प्रॉपर है, मैं भूल गया था यहाँ पे नाउन प्रॉपर के बारे में। ओके, अब जरा इसमें देखो, क्या इसमें ऑब्जेक्ट आया क्या? अरे सर अमित ने अपने आप को रोका ना, तो अमित ने अपने आप को रोका कैसे? उसके ब्रेक लगे हुए थे क्या? उसने अपने आप को रोक लिया? अरे तुम रुक गए, तुम जा रहे थे, बस रुक गए, अमित स्टॉप्ड, अमित रुक गया। तो यहाँ पर एक्शन का ट्रांसफर तो हुआ ही नहीं ना। क्लियर? यहाँ पे तो यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं है, एक्शन का रिसीवर नहीं होगा यहाँ पे। ओके, ये वाला सेंटेंस वो देखो, कुणाल, कुणाल, अच्छा इसको बाद में करते हैं, ये वाली जो चीज है ना वो बाद में करते हैं, पहले इन चारों को सेंटेंस को समझो जरा। मुझे ना कॉन्सेप्ट आप लोगों को बताना है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। देखिए ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव जो आप इस वर्ब को समझते हो ना, इस, इस वर्ड को अगर समझते हो, अरे कहाँ गया, इस वर्ड को समझते हो, ट्रांस, ट्रांस का मतलब होता है मूव। इसका रूट, ये जो रूट वर्ड है इसका मीनिंग होता है मूव। मूव का मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, वो होता है ना ट्रांसफर हो जाना, मतलब ट्रांसफर कर देना, किसी, किसी व्यक्ति का ट्रांसफर हो जाता है अपनी जिस पोस्ट पे किसी दूसरी पोस्ट पे ट्रांसफर हो जाता है, मतलब जगह से दूसरी जगह पे, तो वो होता है क्या, वो मूव हो जाता है वहां से। तो ट्रांजिटिव जो है वो वही चीज है। अगर यहां पर सपोज कि एक एक्शन है, वो एक्शन जो है अगर यहां पर ट्रांसफर हो रहा है, किसी चीज के ऊपर ट्रांसफर हो रहा है, तो इसको बोलेंगे ट्रांजिटिव। सिंपल बात। अगर यहां पर एक्शन का ट्रांजिटिव मतलब ये एक्शन जो है वो ट्रांसफर हो ही नहीं रहा, हो ही नहीं रहा, तो उसको बोलेंगे इंट्रांजिटिव। ये होता है इंट्रांजिटिव। क्लियर? अब यहां पर देखिए, मोहन प्लेज क्रिकेट, एक्शन का ट्रांसफर हुआ, अरे हुआ, ये रहा ऑब्जेक्ट आ गया, एक्शन का ट्रांसफर हुआ, ऑब्जेक्ट वहां पे बैठा हुआ था, तो ये होगी, ये जो वर्ब कहलाएगी वो वर्ब कहलाएगी Transitive Verb. ये होगी ट्रांजिटिव, क्योंकि इसने एक्शन का ट्रांसफर हो गया ना। लेकिन अगले वर्ब, अगले सेंटेंस में देखिए, प्लेड, प्लेड, क्या यहां पर एक्शन का ट्रांसफर हुआ? मोहन खेला था, अरे यहां पर तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं, ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो इस वर्ब को कहेंगे हम इंट्रांजिटिव। सर एक मिनट, एक मिनट, ये प्ले है, ये प्लेड है, सर क्या प्रेजेंट फॉर्म या पास्ट फॉर्म आएगी तब वो प्रेजेंट फॉर्म ट्रांजिटिव कहलाएगी, पास्ट फॉर्म इंट्रांजिटिव कहलाएगी? कोई ऐसा फंडा है क्या? मैंने कहा बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल कोई फंडा नहीं है। देखिए एक वर्ब।
एक वर्ब वो ट्रांजिटिव भी हो सकती है, वो इंट्रांजिटिव भी हो सकती है, मतलब एक्शन का ट्रांसफर कर भी सकती है और वो एक्शन का ट्रांसफर नहीं भी कर सकती है। सर एक मिनट एक मिनट, पजल कर रहे हो सर, समझ नहीं आया कि एक्शन का ट्रांसफर एक वर्ब कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। अरे ये देखो ना, ये दो सेंटेंस लिखे हैं ना मैंने, ये सारे जो चार सेंटेंस है उसी टाइप के मैंने लिखे। अरे कहाँ गया, कहाँ भाग गया, ये रहा। ओके, ये दो सेंटेंस मैंने इसी टाइप के तो लिखे हैं, Mohan plays cricket, Mohan played well. तो यहाँ पर देखोगे तो इन दोनों सेंटेंस में एक में तो हुआ और एक में नहीं हुआ। क्लियर? अरे ये भाग कहाँ जा रहा है बीच बीच में, ये रहा। एक में एक्शन का ट्रांसफर हुआ और एक में एक्शन का ट्रांसफर नहीं हुआ। तो यही तो मैं बता रहा हूं कि एक वर्ब जो है वो ट्रांजिटिव भी हो सकती है, वो इंट्रांजिटिव भी हो सकती है। हमें कैसे पता चलेगा सर, हमें बताओ ना, तरीका बताओ हमको। आपने तो बता दिया हो सकती है, लेकिन कोई तरीका तो होता होगा। तरीका लिख रहा हूं यहाँ पे, तरीका है ये, रीडिंग। जितना पढ़ोगे, जितनी रीडिंग करोगे, उससे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। <coughs> सॉरी, क्या है, बच्चे को ऐसे रटा दिया जाता है कि ट्रिक आएगी, अरे ट्रिक ले लेंगे, ये ट्रिक कर लेंगे, वो ट्रिक कर लेंगे, सारी चीजें हो जाएंगी। देखो ट्रिक से नहीं होता, शॉर्टकट कोई शॉर्टकट किसी भी सक्सेस का कोई रास्ता नहीं होता। सक्सेस लेनी है तो मेहनत करनी पड़ेगी, तो ट्रिक जो है वो कहीं काम नहीं आती है। हाँ, ये जो ट्रिक है वो कॉन्सेप्ट से निकली हुई होती है, जो पढ़ा रहे होते हैं उनका इतना हाथ जम चुका होता है उस चीज के ऊपर, वो ट्रिक कह देते हैं उस चीज को। लेकिन ये जो है आपको समझनी होगी, ये कॉन्सेप्ट समझना होगा, तब चीजें होंगी। अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अब यही सोचेंगे ना सर वर्ब तो बहुत सारी, हम कितनी वर्ब याद करेंगे, टेंशन ना लो। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी इंपॉर्टेंट वर्ब है वो मैं कराऊंगा, जितनी भी इंपॉर्टेंट वर्ब है वो मैं कराऊंगा, वो ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वाली वो मैं करवाऊंगा, उनको याद भी मैं करवाऊंगा। याद करवाने के लिए उनके लिए ऊपर मैंने एक स्टोरी याद कर रखी है भैया, स्टोरी लिख रखी है आप लोगों को करवाने के लिए कि ऐसे ऐसे स्टोरी लिखनी, स्टोरी बनाता हूं ताकि बच्चों को याद हो जाए। करना पड़ता है ना, बच्चे चाहते हैं कि आ, सामने खाना रखा हो और मुंह में भी भैया कोई हाथ तोड़ के वो मुंह में डाल दे, बस वही बात आती है। तो वही चीज़ मैं करूंगा, टेंशन ना लो इस चीज़ को, याद मैं करवाऊंगा। तो ये देखिए, एक आकाश स्टॉप्ड हिज बाइक, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो स्टॉप्ड है, यहाँ पर इसको वर्ब मिला, इसको सब्जेक्ट मिला, ओह सॉरी ऑब्जेक्ट मिला, ये ट्रांजिटिव है। स्टॉप्ड यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं मिला तो ये इंट्रांजिटिव है। क्लियर यहाँ पे। तो वर्ब जो है इसको समझा देता हूं मैं, इसको ऐसे समझो कि वर्ब जो है वो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट वर्ब है। तो हंड्रेड परसेंट वर्ब में से मानो सत्तर परसेंट मैं तोड़ रहा हूं, ट्वेंटी परसेंट और टेन परसेंट, ऐसे समझो टेन परसेंट। ये जो सत्तर परसेंट है ना वर्ब, वो ट्रांजिटिव और ये इंट्रांजिटिव लिख दिया मैंने, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों वे में काम कर सकती है। मतलब एक वर्ब जो वो ट्रांजिटिव भी बन सकती है और एक वर्ब जो वो इंट्रांजिटिव भी बन सकती है। जैसे प्ले हमने देखा, प्ले हमने देखा, ओके, 20% ऐसी वर्ब होती हैं जो ट्रांजिटिवली यूज होती हैं। ट्रांजिटिवली मतलब कि इनके बाद इनका ऑब्जेक्ट आना 100% कंपलसरी है यहाँ पे, और इसी के ऊपर एरर आ जाते हैं क्योंकि बच्चे को ये पता नहीं होती। Intransitive Verb वो होती हैं जिनके बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता। टेन परसेंट, टेन परसेंट वर्ब होती हैं वो जो इंट्रांजिटिवली वर्क करती हैं, इन ट्रांजिटिवली वर्क करती हैं। एक मिनट, ये जो ना प्रॉब्लम कर रहा है मुझे ये बहुत ज्यादा। ओके ओके, अभी भी अटक रहा है, अभी भी अटक रहा है, अभी भी अटक रहा है। ठीक है, अब ठीक है, अब ठीक है। इंट्रांजिटिव ये जो होती हैं इंट्रांजिटिव होती हैं। टेन परसेंट वर्ब जो होती है वो इंट्रांजिटिव। अभी करवाऊंगा इस चीज को भी, इस चीज को भी हम करेंगे कौन कौन सी होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको देख के समझाऊंगा। जैसे ये रहा fifth example, Kunal walks, walks जो होगी वर्ब होगी, कुणाल जब इसका करने वाला डूअर हो गया तो ये सब्जेक्ट हो गया, नाउन है और ये प्रॉपर है। अब करना क्या है आपको, करना ये है इस वर्ब के बाद एक ऑब्जेक्ट आपको रख के देखना है। आप रख ही नहीं पाओगे, गारंटीड आप रख नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि ये भैया इसमें एक्शन का ट्रांसफर नहीं हुआ। कुणाल चला, ये जो है वो कहां चला वो आप प्रेपोजिशन लगा के जरूर बताओगे, लेकिन यहां पर एक्शन का ट्रांसफर किस चीज के ऊपर हुआ ये आप यहां पर लिख ही नहीं सकते। क्लियर यहाँ पे? तो आप कोशिश कर लेना कि ये जो वर्ब है क्या इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट लिखा जा सकता है, लिखा जाएगा तो कमेंट कर देना, हम उसको सी देखेंगे ना इन चीजों को। आओ जरा, मोहन स्लीप्स, मोहन स्लीप्स जो है यहां पर देखो, मोहन स्लीप ये रही वर्ब और ये रहा इसका सब्जेक्ट, ये रहा सब्जेक्ट। इसके बाद भी लिख के देख लो क्या इसके बाद क्या ऑब्जेक्ट आ जाएगा। Mohan sleep on the floor, Mohan sleep on the bed, Mohan sleep in the night, Mohan sleep in the morning. भाई रख ही नहीं पाओगे, रख ही नहीं पाओगे। तो ये जो वर्ब है वो हमेशा क्या रहेंगी, वो इंट्रांजिटिव रहेंगी, Intransitive Verb रहेंगी वो। क्लियर यहाँ पे? तो ये वर्ब भी यहाँ पे इंट्रांजिटिव रहेगी, इंट्रांजिटिवली वर्क करेंगे। तो ये जो वर्ब है वो हंड्रेड परसेंट इंट्रांजिटिव होती है, इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट आएगा ही नहीं। क्लियर? सर ये करवा क्यों रहे हो इंट्रांजिटिव, इन, Transitive Intransitive वाला? देखिए मैंने कहा ना, अगर आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी चाहिए ना तो ये आपको करना पड़ेगा, वरना रूल रट्टे तो हैं ही। <laughs> ठीक है, एट द एंड मैं करूंगा क्या, अगर आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, वो आपको प्रोबेबिलिटी बन जाती है कि यार आपको बहुत टाइम तक वो याद हो जाता है और इतना अच्छे से हो जाता है कि आप डेली यूजेज में भी आप उस चीज को यूज करने लग जाते हो। आपके सामने कोई चीज आती है तो आप बता सकते हो। ऐसा नहीं है कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें वो सारी चीजें करनी होती हैं, क्या एग्जाम में काम आएगा उसके बाद तो हमें बोलना है, अरे वो लाइफ में भी काम आ जाती है चीजें, ज्ञान कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। क्लियर? तो ये हो गया मोहन स्लीप्स, यहाँ पर ये इंट्रांजिटिव काम कर रही है। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं आपके सामने, Transitive Verb कौन सी हो सकती है, Intransitive Verb कौन सी हो सकती है, ये हंड्रेड परसेंट वाली चीज है। इसके बाद आप जो है ऑब्जेक्ट रखना पड़ेगा, आप ये नहीं कह सकते ही बाय ही ही अरे यार ये नीचे लिखता हूँ, he bought, B O U G S T, he bought, he bought, इसको आप यहाँ पर फुल स्टॉप लगा के नहीं छोड़ सकते, ये सेंटेंस गलत है, आपको इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। ऐसे सेम टू सेम इंट्रोड्यूस है। अब क्या है, वो एग्जामिनर आपको यही वर्ब देगा, अब यही वर्ब देगा, उसके बाद वो ऑब्जेक्ट लिखेगा नहीं, ऑब्जेक्ट लिखेगा नहीं, वहीं वो गड़बड़ करवाएगा, वहां पर आप लोगों को ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। देखिए ही intro, he introduced, he introduced to him, he introduce to him. अब बच्चा क्या सोचेगा, अरे ये सेंटेंस सही है, अरे ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है, ये इंट्रोड्यूस भैया, इंट्रोड्यूस जो है वो Transitive Verb है, यहाँ पर इसका ऑब्जेक्ट लिखो ना, इस टू को हटाओ, इंट्रोड्यूस हिम, उसने उसे इंट्रोड्यूस किया, क्लियर यहाँ पे। तो ये जो चीज होती है ट्रांजिटिव, इसके ऊपर एरर आ जाता है। अब बच्चा सोचेगा अरे ये तो बिल्कुल सही है, सेंटेंस बिल्कुल सही करके आ जाएगा, दिक्कत कहाँ आ गई, यहाँ दिक्कत आ गई ना, ये तो कहेगी ना मेरे लिए ऑब्जेक्ट लेके आओ ना। तो ये वाला वो कॉन्सेप्ट आता है ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वाला। अभी ऐसा नहीं है कि यहाँ हो गया तो बाद में नहीं होगा, अरे बाद में भी होगा। यहाँ पर आप लोगों की बेसिक मैंने तैयार करवा दिया है, आप लोगों को बता दिया ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव क्या होती है, और एक चीज़ मैंने आप लोगों को बता दी है कि सब्जेक्ट और वर्ब आएंगे ही आएंगे। अरे ये चीज़ बहुत काम आने वाली है, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, वो एक आ, ऐसा समझो एक सक्सेस को तैयार करती हैं, एक बिल्डिंग को तैयार करती हैं, ऐसे समझो छोटी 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 ईंटें मैं लगा रहा हूँ तो उससे बेस तैयार हो रहा है, बहुत बढ़िया बेस तैयार होगा वहां पर। ये देखिए इंट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव जैसे स्माइल, वॉक, स्लीप, ये जो होती हैं वो इंट्रांजिटिव होती हैं। यहाँ पर इनके बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, ऑब्जेक्ट यहाँ पर कभी भी आएगा ही नहीं, क्लियर यहाँ पे। तो इंट्रांजिटिव वर्ब हो गई है। तो ये जो था आज का कॉन्सेप्ट था, ये वर्ब का बेसिक, वर्ब का बेसिक अभी चल रहा है। दो वीडियोस आई हैं, पार्ट टू हुए हैं, अभी तो पार्ट थ्री भी आएगा, उसके बाद फोर भी आएगा, क्योंकि मुझे पता है ना कि कितना और करवाना है बेसिक में, तो बेसिक आएगा अभी। तो जितनी भी वीडियोस मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दी हैं तो वो पहले देख लीजिए, नाउन की देख लीजिए, एडजेक्टिव की देख लीजिए। प्रोनाउन मैंने इसलिए नहीं कराया ना क्योंकि वो फर्स्ट लेक्चर हम स्टार्ट करने वाले हैं, इसलिए प्रोनाउन नहीं करवाया। तो नाउन देख लीजिए, एडजेक्टिव देख लीजिए, एडवर्ब देख लीजिए, और वर्ब चल ही रहा है, वर्ब देख लीजिए, और वर्ब के बाद दो कॉन्सेप्ट और करवाने, मतलब ये दो वीडियोस और करवानी है, और मे बी वन वीडियो और आएगी, उसके बाद हम डिटेल पे आ जाएंगे और वहां पर हम प्रोनाउन करना शुरू कर देंगे। ओके, तो ये तो था, ये मेरे पास एक बिल्ली बोल रही है नज़दीक है तो उसकी आवाज़ को इग्नोर कर देना। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए होता है ना कि हमें सर ये पीडीएफ मिल जाएगी, बेशक मिल जाएगी। आप अगर अपने नोट्स बना रहे हो तो उससे बेटर तो कोई चीज़ हो ही नहीं सकती। पीडीएफ भी मिल जाएगी, कईयों के लिए मैंने कर रखा है ना, वो हाथ में दर्द होता है उनके लिखते हुए, तो मैंने पीडीएफ तैयार कर रखी है, तो पीडीएफ मिल जाएगी। तो कहाँ मिलेगी सर, कोई सोर्स बताइए कहाँ मिलेगी हमें? तो सोर्स ये है भैया टेलीग्राम, टेलीग्राम का लिंक मैंने प्रोवाइड करवा रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ ही साथ फेसबुक का भी लिंक मैंने प्रोवाइड करवा रखा है, तो वहाँ पर आपको अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी पीडीएफ वहाँ मिलने वाली है। ओके, तो आप जाकर वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। तो इतना ही था, अगली वीडियो में मिलते हैं बहुत जल्द। Thank you.